नमस्कर दोस्तों, बात करेंगे ईurétrik स्टोन के बारे में उरेटर एक शोटा सा पाइप होता है जो आपकी किडनी और यूरीनिन ब्लैडर को कनेक्ट करता है और इसमें से यूरीन पास होता रहता है लेकिन अगर किडनी का स्टोन स्लिप होकर इसके अंदर आ जाए जिन patients को kidney stones की problem है उनके kidney में से अगर कोई stone छोटा है और slip होकर ureator में आ जाए या stone break होकर ureator में आ जाए या अगर upper ureator में या नीचे ureator में कही का obstruction है उसकी वज़े से भी ureator के अंदर stone बन सकते हैं इनके types क्या है kidney stones की तरह इनके भी वही types हैं जो kidney की stones में रहते हैं और सबसे common है calcium stones calcium stones calcium oxalate या calcium phosphate के हो सकते हैं उसके बाद ureak acid stones जो की ureak acid के ज़्यादा होने से हो सकते हैं struvide stones जो urinary infection के वज़े से हो सकते हैं और cystine stones जो cystine के ज़्यादा production के वज़े से होते हैं यूरेट्रिक स्टोन के रिस्क फेक्टर्स क्या हैं? वो लोग जो पानी कम पी रहे हैं, जिनको डियाबटीज है, पॉलिसिस्टिक किड्नी डिजीज है, या आपके फैमिली के हिस्ट्री है स्टोन बनने की, तब आप में इसका रिस्क ज्यादा रहेगा. यूरेट्रिक स्टोन के सिम्टम्स क्या हैं? एकदम से शाप पेन होना, खास तोर पर आपके फ्लैंक में और अगर ये स्टोन नीचे की तरफ ट्रैवल करता है, तो ये पेन भी नीचे की तरफ आपकी ब्लैडर की तरफ ट्रैवल करता जाता है. यूरिन पास करते होए पेन हो होना। यूरीन के अंदर ब्लड आना। यूरीन का कलर चेंज होना बार बार यूरीरीन की फिलिंग आना और यूरीन करने में डिफिकल्टी फिल करना ये harness रुवज़ बї उरेट्रिक स्टॉन केुछ स्कूंग हो सकते हैं। हम यूरेट्रिक पता चल जाता है कि यह stone ureter में हैं या नहीं अगर ultrasound से भी picture ना clear हो तो city scan की help से हम uretric stones को भेचान सकते हैं uretric stones की treatment में बहुत सारे options हैं अगर यह stone बहुत छोटे हैं less than 5 mm है और लगता है कि इससे कोई और complication नहीं हुआ है तब डॉक्टर्स आपको कुछ medicines देकर stone को निकालने की कोशिश कर सकते हैं पानी जादा पीकर कोई drip लगाकर hydrotherapy से ही इस stone निकालने की एक प्रयास किया जा सकता है लेकिन अगर इस stone within few days नहीं निकलते हैं या इनकी वज़े से kidney को damage हो रहा है बार-बार infection हो रहा है बहुत severe pain हो रहा है तब इसका treatment करना किसी ना किसी माधियम से जरूरी हो जाता है shock wave lithotripsy एक high frequency ultrasound के थ्रू कुछ waves यूरेटर के stone में हिट की जाती हैं जिससे इन stones को निकालने की कोशिश की जा सकती है इसके बाद ureteroscopy यानि की बहुत इक पतला एक camera डाल कर urethra के थ्रू यूरेटर के अंदर enter किया जाता है और इन stones को पकड़ कर या अगर यह बड़े हैं तो इने तोड़ कर urine के रास्ते से ही इने निकाला जा सकता है common language में हम इसे URS के नाम से जानते हैं अगर यह ureter के बिल्कुल उपरी हिस्से में है तब PCNL यानि percutaneous nephrolythotomy करके जैसे की kidney में से stone निकाला जाता है उसी तरीके से upper ureter के stone को वापिस kidney के अंदर धकेल कर इसे kidney के अंदर से निकाल सकते हैं जबकि अगर यह lower ureter में है तो URS की मरत से ही इसे निकाल सकते हैं इसके बाद एक ureter क्स्टेंट यानि कि पतला सा एक pipe आपके ureter के अंदर छोड़ा जाता है कुछ दिनों को लिए ताकि healing में कोई दिक्कत ना आए और अच्छे से आपका ureter heal हो जाए उसमें कोई structure ना बने, कोई और complication ना हो और कुछ दिनों के बाद इस tent को निकाल दिया जाता है बिना किसे चीरी के urine के ही रास्ते से URS एक छोटा सा operation है और आप इसे करवा कर same day evening या next day अपने घर जा सकते हैं और अपनी normal life में वापिस आ सकते हैं इसमें कोई भी cut नहीं लगता क्योंकि simple urine के रास्ते से ही stone को निकाल दिया जाता है urine का bag लगाने की भी जादतर cases में ज़रुवत नहीं रहती और आप बहुत quickly अपनी normal life में वापिस आ सकते हैं हम इन stone से कैसे बचे आप अपनी hydration ज्यादा रखे एक अच्छी quantity में पानी लीजे अपनी animal protein की intake को कम किजे यानि की meat mass या eggs की consumption को कम कर सकते हैं अगर आप में risk factors हैं kidney या euretric stone बनने के अपने salt की amount को कम रखे और एक weight अच्छा maintain कीजे अगर heavy weight हैं तो weight loose कीजे अपनी oxalate की intake को also कम कीजे we hope कि ये वीडियो देखकर आपको euretric stone के बारे में idea लगा होगा और आप या आपके आसपास को इससे परिशान है तो आप एक अच्छा decision ले पाएंगे बहुत जल्दी इससे बाहर आप आएंगे